Guys good morning, good afternoon and good evening. I hope आप सभी बहुत ही तरीके से होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस वीडियो में किस तरीके से कोई भी ऐसी theory subjects है या स्पेशली लॉ है उसमें कैसे आप बहुत ही अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। स्पेशली मैं आपको लॉ के बारे में बताऊंगा क्योंकि मैं लॉ टीच करता हूं, I am C intermediate law teacher. तो मैं आपको स्पेशली लॉ में बताऊंगा कि किस तरीके से मेरे खुद के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बहुत ही अच्छे मार्क्स गेन करें just because of these tricks. Sir सबसे पहली ट्रिक आती है, एंड गाइस मेक श्योर आप इस वीडियो को शेयर भी करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में ताकि उनको भी इस वीडियो की मदद से ये सारे के सारे ट्रिक्स एंड टिप्स उनको पता चल पाए। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह आती है सर, अगर आप रिटन प्रैक्टिस करते हो किसी भी theory subject में तो वो आपके लिए हमेशा ही गोल्डन रूल साबित होती है। सर गोल्डन किस तरीके से? जब भी आप लिख के प्रैक्टिस कर रहे हो तो लिख के प्रैक्टिस करने के फायदे बहुत सारे हैं। सबसे पहला फायदा ये होता है कि जब आप लिख के प्रैक्टिस कर रहे हो आपकी खुद की कमियां पता चलती है कि आपने कौन सी चीजें कहाँ पे गलत लिखी। जब आप इंस्टीट्यूट के आंसर शीट से मैच करते हो तो उसके से पता चलता है कि जो इंस्टीट्यूट है, what institute demands from you, और आपने एक्चुअली में क्या लिखा हुआ, तो वो चीज़ आपको पता चलती है। दूसरी बात यह है कि सर हमारा जो माइंड है वो ऐसे डिजाइंड होता है कि माइंड को पिक्चर्स जल्दी याद हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको कोई मूवी दिखाई तो उस मूवी में आपको मूवी तीन घंटे की जो मूवी है उसमें बहुत कुछ ऐसे सीन्स होंगे जो कि याद हो जाएंगे, लेकिन वही कुछ ही डायलॉग्स होते हैं जो कि आपको याद होते हैं। रीजन क्या होता है कि हमारा जो माइंड है वो लिखना या बोल करके सुनना, अगर केवल ऑडियो आप सुन रहे हो तो ऑडियो भी क्लिप्स उसकी कम वो रिमाइंड कर पाता है, या अगर आपको कुछ पढ़ना है तो पढ़ने वाली चीजें भी हमारा दिमाग कम उसको रिमाइंड कर पाता है। लेकिन जो पिक्चर्स होते हैं हमारा माइंड उसको बहुत ही तेज कैच करता है और वो लॉन्ग तक, लॉन्ग टर्म तक वो चीजें रहती हैं। सो, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वही चीजें अगर आप लिख करके कर रहे हो सर, अगर आप कोई चीज लिख करके कर रहे हो उस केस में क्या होता है कि जो हमारा माइंड है वो जो चीज आप लिख रहे हो वो एक पिक्चर की फॉर्म में आपके दिमाग में आना शुरू हो जाता है और वो बहुत ही जल्दी याद होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने कोई चीज तीन बार पढ़ी, तीन बार पढ़ने के बाद वो चीज उतनी याद नहीं रहेगी अगर आप चौथी बार उसको फिर से पढ़ते हैं तो। लेकिन वही अगर आपने चौथी बार उसको लिख लिया तो मेक श्योर आपको वो चीज बहुत ही जल्दी याद हो जाएगी, क्योंकि आपने उसको सोच के लिखा हुआ है। जब आप लिखोगे तो पहले उसको सोचोगे, कुछ ना कुछ आप अपने माइंड में इमेज क्रिएट करते हो तो वो कहीं ना कहीं एक पिक्चर आपके दिमाग में फॉर्म हो जाती है और वो लॉन्ग टर्म तक याद रहती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी चीज़ अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो आप उसको लिख के प्रैक्टिस करो, उसके फायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। लिख के प्रैक्टिस करना बहुत फायदे, फायदेमंद है। दूसरी बात क्या होती है सर, लॉ जैसा सब्जेक्ट में आपको कीवर्ड्स लिखने होते हैं। सर कीवर्ड्स क्या होते हैं? कीवर्ड्स वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जिनको लिखने के बाद वो जो सेंटेंस है उसकी कंप्लीट मीनिंग मिल जाती है। कंप्लीट मीनिंग का मतलब क्या, अगर आप उस वर्ड की जगह पे कोई दूसरा वर्ड लिखते हो तो उसकी जो मीनिंग है वो अच्छी तरीके से नहीं निकल पाती है जैसे कि लीगल लैंग्वेज में निकलनी चाहिए। क्योंकि सर आप एग्जाम्स दे रहे हो वो कंप्लीटली प्रोफेशनल एग्जाम है और अगर आप वैसी मीनिंग वैसी चीजें अगर आप नहीं लिख रहे हो तो आपको मार्क्स कहाँ पे मिलेंगे।
आपको कैसे मार्क्स मिल जाएंगे? तो सर मेक श्योर जो भी आप वर्ड्स लिख रहे हो, कीवर्ड्स लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंस्टीट्यूट चाहता है कि आप ऐसे वर्ड्स यूज करो। कल की डेट में अगर आप सीए बन जाते हो, कल की डेट में अगर आप सीए बन जाते हो और वही लेमैन वाले वर्ड्स अगर आप यूज करोगे तो कहां से अच्छा लगेगा। तो इंस्टीट्यूट कभी भी अपना जो लेवल है वो नहीं गिराना चाहता, इसलिए इंस्टीट्यूट भी चाहता है कि जो कीवर्ड्स, जो अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं वही आप यूज करो, वही आप अपने एग्जाम्स में लिखो। तो जब भी आप आंसर शीट्स लिख रहे हो, जब भी आप आंसर्स लिख रहे हो किसी भी क्वेश्चन का, मेक श्योर आप जो कीवर्ड्स हैं कीवर्ड्स भी आप जरूर लिखा करो। कीवर्ड्स लिखने पे आपको नंबर्स अच्छे मिलते हैं, मार्क्स अच्छे मिलते हैं। एंड अगर आप कीवर्ड्स अच्छे नहीं लिख रहे हो तो सर दस नंबर का क्वेश्चन है तो हो सकता है कि आपको दो नंबर या एक नंबर में ही आपके उस मार्क्स को निपटा दिया जाए। तो सर ये बात आपको ध्यान रखनी है, कीवर्ड्स आपको जरूर यूज करना है। कीवर्ड्स कैसे कैसे पहचानने होते हैं, तो सर जब आप कोई भी लाइन पढ़ोगे तो आपको कुछ ऐसी चीजें पता चलेंगी, दो तीन बार किसी लाइन को आप पढ़ोगे तो उसमें कुछ चीजें ऐसी पता चलेंगी कि हाँ ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो वो आपका कीवर्ड होता है। जैसे कि जब मैं टीच करता हूँ उस टाइम पे भी जो कीवर्ड्स है नॉर्मली उसको मैं हाईलाइट कराता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि हाँ ये इसमें जो पॉइंट है ये या ये वाला वर्ड है ये बहुत इंपॉर्टेंट था, तो उसको आपको याद करना या उसको आपको याद करके एग्जाम में लिखना वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और उसमें आपको नंबर मिलते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने कोई प्रोविजन लिखा, आपने कोई केस स्टडी आपको आ गई और केस स्टडी आप क्वेश्चन में लिख रहे हो, उसका आंसर आप लिख रहे हो एग्जाम में, उसमें आपने प्रोविजन लिखना शुरू किया, प्रोविजंस में आपने कुछ हद तक लीगल लैंग्वेज में नहीं लिखी, आपने खुद के लैंग्वेज में ही कंप्लीट प्रोविजन आपने लिख दिया, सर वहां पे आप गलती करते हो। वहां पे आपको करना क्या है कि जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज आप खुद की यूज कर सकते हो, लेकिन जो उसमें कीवर्ड्स हैं, कीवर्ड्स आप अपने खुद के यूज नहीं कर सकते। कीवर्ड्स आपको वही यूज करने हैं जो कि लीगल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, जो कि लीगल लैंग्वेज में लिखा हुआ है। क्योंकि नॉर्मली होता क्या है कि जो लीगल लैंग्वेज में जो वर्ड्स लिखे होते हैं, जो वर्ड्स लॉ में लिखे होते हैं और जो वर्ड्स एक लेमैन में होते हैं, दोनों में डिफरेंस होता है। तो सर मेक श्योर जो कीवर्ड्स हैं, कीवर्ड्स आप यूज करो और रिटन प्रैक्टिस तो करना मस्ट है। हो सके तो आप मॉक टेस्ट पेपर्स भी आप ले सकते हैं। मॉक टेस्ट पेपर्स के लेने का फायदा बहुत ज़्यादा है। मॉक टेस्ट पेपर से कोई एक एक्सपर्ट आपके आंसर्स को इवेल्युएट करता है, या मॉक टेस्ट अगर आपने खुद भी लिखे, एग्जाम्पल के लिए इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर भी कई सारे मॉक टेस्ट पेपर्स अवेलेबल हैं। आपने क्या करा, ये इंस्टीट्यूट भी कई सारे मॉक टेस्ट पेपर्स लेता है। जैसे एग्जाम्स आपकी होने वाले होंगे तो एग्जाम्स होने के कुछ महीने पहले दो मॉक टेस्ट पेपर्स होते हैं, तो आप चाहो तो उस तरीके से ही मॉक टेस्ट पेपर्स आप लिख सकते हो। अदरवाइज मैं भी मॉक टेस्ट पेपर्स रन करता हूं, तो एप्लीकेशन पे, wisdomca के एप्लीकेशन पे मॉक टेस्ट पेपर्स अभी अवेलेबल है, तो उसको स्पेशली मैं ही चेक करता हूं। मैं आपको चेक करके बताता हूं कि हाँ आपने ये गलती यहाँ पे कर रखी है, आपको ये चीजें यूज करनी चाहिए थी। या अभी कुछ दिनों में चैप्टर वाइज भी सीरीज में शुरू करने वाला हूं, जो कि आपका सीए इंटर लॉ के लिए होगा। लॉ के लिए फुल सिलेबस का टेस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है। लॉ के लिए जो चैप्टर वाइज सीरीज है वो अभी कुछ दिनों में आ जाएगी, उस पर भी वर्किंग चल रही है, क्योंकि उसमें research हम करते हैं कौन कौन से क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस तरीके से करके और हम क्वेश्चंस को सेलेक्ट करके और आपको हम देते हैं। तो स्पेशली ये कुछ चीज़ें हैं।
उसको आप जरूर करिए। मॉक टेस्ट पेपर्स कहीं से भी मिल जाए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप मेरा ही मॉक टेस्ट पेपर लो, लेकिन यस सीए इंस्टीट्यूट की जो वेबसाइट है उस पर भी मॉक टेस्ट पेपर्स अवेलेबल हैं, तो आप वहां से भी ले सकते हो। और भी कई सारी वेबसाइट्स हैं, अब मुझे ये नहीं पता कि कौन-कौन सी वेबसाइट्स हैं, कौन-कौन सी अच्छी वेबसाइट्स हैं, तो मुझे उसका नहीं पता। आप फीडबैक ले सकते हो किसी अपने दोस्त से कि कौन सी वेबसाइट ज़्यादा अच्छी है और इसके मॉक टेस्ट पेपर्स आपके लिए लिखना लेना ज़्यादा ज़रूरी है। तो उस तरीके से मॉक टेस्ट पेपर्स हैं, आप उसको ले करके और लिख करके और अपने मार्क्स को इवेल्यूट कर सकते हो या उनको सबमिट करके, और जो भी मार्क्स आपको मिलेंगे उससे आपको पता चल सकता है कि हाँ आपको इतने मार्क्स अच्छे मिल रहे हैं, आपको इतने मार्क्स मिल रहे हैं और आपको और भी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अगर आपके पास में कोई ऐसी फैसिलिटी है जो कि आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के सेंटर पे जाकर के मॉक टेस्ट पेपर आप दे पाओ और वहां पे आपको उसकी इवोल्यूशन पता चल जाए, तो वो बेस्ट है, क्योंकि टीचर से या जो मॉक टेस्ट पेपर चेकर हैं उनसे डायरेक्टली आप इंटरेक्शन करके और आप बात कर पाओगे कि हाँ आपने जो मॉक टेस्ट पेपर्स लिखे हुए हैं तो इसमें ये ये गलतियां हैं, आपने जो भी आंसर्स लिखे हुए हैं तो वो आपको बताएंगे कि आपने ये ये गलतियां करी हुई हैं और आपको इस तरीके से इसको लिखना जरूरी होता है। तो सर ये कुछ चीजें हैं, मॉक टेस्ट पेपर से आपको देना है। मॉक टेस्ट पेपर सर देने के फायदे बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि अगर आपके 40 नंबर आ रहे हैं, वही आप जब मॉक टेस्ट पेपर आप देना शुरू करोगे तो वो नंबर पॉसिबिलिटी ये है कि 40 मार्क्स से आगे बढ़ करके 60-70 में कन्वर्ट हो जाए। क्योंकि अगर आपने ये प्रैक्टिस कर ली तो सबसे जो एक बड़ा फियर होता है आपके मन में, जब एग्जाम देने के लिए जाओगे तो फर्स्ट एक्सपीरियंस जो होगा, जैसे ही आप एग्जाम में बैठोगे तो आपका जो फर्स्ट एक्सपीरियंस होगा क्या होगा सर, आपको ये नहीं पता चलेगा कि कौन से क्वेश्चन को पहले करना है किसको बाद में करना है। तो ये एक जो फियरफुल वाला जो एक्सपीरियंस है वो आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको ऑलरेडी पता है कि कौन से क्वेश्चन को मुझे पहले करना है और किसको बाद में करना है, किस तरीके से मुझे टाइम मैनेज करना है। तो वो जो प्रेशर है ना, वो प्रेशर वो प्रेशर नहीं होता है। तो अंडर प्रेशर आपको काम वहां पे नहीं करना होता है। अंडर प्रेशर जो भी आपको प्रैक्टिसेस करनी है पहले आप कर चुके होते हो, कहाँ पे आपको डिफिकल्टीज आएंगी आपको वही पता होता है और किस तरीके से आपको उसको सॉल्व करना है आपको वही पता होता है। सर मॉक टेस्ट पेपर्स जरूरी होता है, मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करिए और साथ में रिटन प्रैक्टिस करिए। अगर आपको लॉ पढ़ रहे हो, कोई theory Subject पढ़ रहे हो, तो मेक श्योर आप उसको थोड़ा सा बोल बोल करके पढ़िए, जिससे कि आपका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हमेशा ही वहीं पे रहे। और आप जो उंगलियां हैं अपनी, आप अपनी उंगलियां उसके लाइन के नीचे रखिए। एग्जाम्पल के लिए कोई आप लाइन पढ़ रहे हो तो उस लाइन के जस्ट नीचे आप अपनी उंगली रखो, जिससे कि जो आपका कंसंट्रेशन होगा वो वो कहीं दूसरी जगह इधर उधर नहीं भगेगा, वो उसी जगह पे रहेगा। तो सर ये कुछ टिप्स हैं जो कि आप यूज करिए एंड uh, आप मुझे बताइएगा कि uh, इससे आपको फ़ायदे मिले कि नहीं मिले, ठीक है। और भी कोई वीडियो चाहिए मेक श्योर आप comment कर सकते हैं in the comment box. And yes, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, मेक श्योर आप करिए सब्सक्राइब चैनल को, वीडियो शेयर करिए। Thank you so much and take care.